हेलो बच्चों, जैसा अब तक सबको पता लग गया होगा कि जेईई ने अपना 2022 का मेंस का एग्जामिनेशन आगे पोस्टपोन कर दिया है और पोस्टपोन भी लगभग दो ढाई महीने से उसने आगे कर दिया है। अब इसके बाद ऑब्वियसली कुछ बच्चों को बहुत खुशी हुई होगी और जिनकी प्रिपरेशन अच्छी खासी होगी उनको थोड़ा सा आ, दुख भी हुआ होगा क्योंकि वो तो जस्ट रेडी बैठे होंगे। बट फिर भी जो हो गया वो हो गया। अब according to this new schedule you are suppose to recalibrate your strategy, जो भी प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी थे, ताकि हमारा ये टाइम वेस्ट ना हो। और किसी बच्चे ने अगर बहुत अच्छा प्रिपरेशन कर रखा है तो उसका उसके लिए ऐसा नहीं होना चाहिए कि ये आगे शिफ्ट होने की वजह से आ, उसका परफॉर्मेंस ख़राब हो जाए और जो भी उसने दो या तीन साल मेहनत की है वो मिट्टी में मिल जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। थोड़ा बहुत अगर किसी बच्चे को डिसअपॉइंटमेंट है तो I will say कि ठीक है, एक आध दिन तुम उसका शोक मना लो, बट उसके बाद अगेन you जुट जाओ प्रिपरेशन करने के लिए, क्योंकि अभी तो तुम्हारे एक दो साल वेस्ट हुए हैं। अगर तुम आगे जाके ऑप्टिमम परफॉर्म नहीं करते हो अपनी प्रिपरेशन के हिसाब से तो उसका तुम्हें पे तुम्हें ज़िंदगी भर करना पड़ेगा। आगे जो भी तीस साल का कैरियर होगा वो इसके ऊपर डिपेंडेंट है। तो you should be very much enthusiastic कि आगे जो टाइम हुआ है मिला है तो वो तुम्हें, अगर तुम्हारा प्रिपरेशन लेवल अभी अच्छा है और तुम्हें ऐसा लग रहा है कि बाकी लोग अच्छा करके ऊपर तक आ जाएंगे, तो ऑफकोर्स तुम्हारे पास भी चांस है कि तुम और ज़्यादा प्रैक्टिस करके उनसे और ज़्यादा आगे निकल आओ। ये तो एक क्लास ऑफ बच्चे हो गए। दूसरे क्लास ऑफ बच्चे ऐसे हो गए कि जिनको शायद आगे बढ़ने से खुशी हुई होगी और जिनका कोर्स कंप्लीट नहीं हुआ होगा, या फिर जो किसी भी तरह का कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे थे कि मैं ये चैप्टर छोड़ के चला जाता हूँ या फिर मैं केवल मेंस मेंस का पहले पढ़ता हूँ, तो उनको भी आ, केवल शिफ्ट होने से मार्क्स नहीं आ जाएगा। ऑफकोर्स आगे का जो दो ढाई महीना है वो हमें बहुत अच्छी तरह यूटिलाइज़ करना है विदाउट एनी कॉम्प्रोमाइज़, जो भी तुम्हारी प्रिपरेशन में तुमने अभी तक सोचा होगा। प्लस ये भी हमें समझ में आना चाहिए कि प्रिपरेशन आगे जाने से डेफिनेटली कंपटीशन बढ़ेगा, तो you can not afford to waste even a single day आगे जो आने वाला है। और अगर किसी बच्चे को ये लगता है कि अभी तक मेरे 180 मार्क्स आ रहे थे, तो तुम ऐसा मानो कि अब ये जो आगे बढ़ा है उसी में अब 180 मार्क्स से सेम पेपर में थोड़ा सा परसेंटाइल नीचे आएगा अब, क्योंकि बाकी बच्चे ज़्यादा अच्छी तरीके से प्रिपेयर्ड हो जाएंगे। तो इसलिए it is very important कि हम बचे हुए टाइम में ऐसा नहीं कि जश्न मनाते रह जाएं और एक दो महीना वेस्ट कर दें या पंद्रह दिन वेस्ट कर दें, या फिर लगे कि यार अब तो सांस लेने का टाइम मिल गया है और अब आराम से प्रिपरेशन करेंगे, वो टाइम चला गया है। I will say कि अब जुट जाओ अच्छी तरह प्रिपरेशन में। तो बहुत सारा क्वेश्चन क्या उठेगा, JEE main of course postpone हो गया है, तो रीसेटिंग your preparation strategy, और जो प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी है वो बेसिकली जैसे बच्चा प्रिपरेशन स्टार्ट करना चालू जब करते हैं तो दो तीन टाइप के बच्चे होते हैं, बट इस स्टेज पे आके हर बच्चे की अलग अलग प्रॉब्लम होगी, अलग अलग उसका प्रिपरेशन लेवल होगा। तो he should be resetting his preparation strategy so that जो भी उसका कैलिबर है, जो भी उसने हार्डवर्क किया है, उसके हिसाब से उसका बेस्ट आउटपुट आ जाए, और जो भी उसका प्रिपरेशन लेवल है या जो भी उसमें लूप होल है उसके हिसाब से। तो नाउ जो भी तुम्हारे preparation it has to be highly customized.
अच्छा, अब ये वीडियो उन बच्चों के लिए भी है जो ऑलरेडी हमारे कंपटीशन में पढ़ रहे हैं, तो उनका भी कहने के लिए हो सकता है कि कुछ बैचेस का, काफ़ी बैचेस का, मतलब ऑलमोस्ट सारे बैचेस का सिलेबस ख़त्म हो गया हो, बट ऐसा हो सकता है कि मेरा सिलेबस ना ख़त्म हुआ, मेरा मतलब एज ए स्टूडेंट मेरा ख़त्म ना हुआ, एक डिफरेंट लेवल पे हो, तो ये उन बच्चों के लिए भी है। और जो कंपटीशन में नहीं है और कहीं पढ़ रहे हैं, हो सकता है कि उनको लग रहा हो कि यार गलत जगह फंस गए, या फिर नहीं पढ़ रहे हैं, केवल यूट्यूब से पढ़ रहे हैं, उनको भी अगर ये लगता है कि कंपटीशन के किस कोर्स से मेरी हेल्प हो जाएगी, तो we will discuss कि तुम्हारे प्रिपरेशन लेवल के हिसाब से what is the best possible course for you. Competition has different offerings और किसी भी प्रिपरेशन लेवल का बच्चा है उसको कुछ ना कुछ डेफिनेटली एक कस्टमाइज्ड कोर्स ज़रूर मिल जाएगा उसकी अपनी प्रिपरेशन नीड के हिसाब से, सो that अगर अभी लगभग 70-75 डेज़ बचे हैं तो उन 75 डेज़ में उसका इफेक्टिव आउटपुट भी 75 डेज़ का ही आए। ऐसा ना, ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम ऐसे किसी बैच में जाके बैठ गए जिसमें बाकियों के हिसाब से पढ़ी पढ़ाया जा रहा है और मेरा भी थोड़ा बहुत भला हो रहा है, और हो सकता है कि 75 में से 85 दिन मेरे का काम का हुआ और 25 दिन मेरे काम का नहीं हुआ। तो उस बात को ध्यान में रखते हुए I will discuss कि अगर तुम्हारा जो भी प्रिपरेशन लेवल है उसके हिसाब से बेस्ट सूटेड कोर्स क्या है, हम अपनी प्रिपरेशन को कैसे स्ट्रेटेजाइज कर सकते हैं ताकि बेस्ट पॉसिबल रिजल्ट आए इन जेई 2022। तो let's begin. Of course सभी बच्चों के लिए एक ब्लैंकेट कोर्स नहीं हो सकता कि तुम ये कर लो और सारे पाप धुल जाएंगे, ऐसा नहीं है। जिसका प्रिपरेशन बहुत अच्छा लेवल पे है उसको दोबारा कोर्स पढ़ाने का मतलब क्या है कि उसका आ, मतलब टाइम वेस्ट करना, ठीक है। जहाँ पे वो अच्छे लेवल के क्वेश्चन कर सकता था और जहाँ पे उसकी रैंक अगर 500 आने वाली थी वो उसको ऊपर खींच के 200 के अंदर ले जाए, 100 के अंदर ले जाए, तो उसको एक रिवाइज कराना नॉर्मल मेंस वाले क्वेश्चन से that is not optimum for him ही। मतलब हो सकता है कि उसका 500 रैंक आ रहा हो, उसको रियलाइज़ भी ना हो, और हो सकता है रैंक आने के बाद वो खुश भी हो जाए कि मेरा तो 500 रैंक आया, बट जब वो आईआईटी में जाएगा तब उसे रियलाइज़ होगा कि यार मेरा पोटेंशियल तो 100 के अंदर आने का था, तो शायद मैंने कुछ प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी मैंने गलत कर दी। तो इसीलिए प्रिपरेशन लेवल के हिसाब से हमें कोर्स बताना पड़ेगा या कोर्स करना पड़ेगा। कंपटीशन के पास क्या ऑफरिंग है उस पर मैं बात करूंगा। तो type of students, type of students का मतलब क्या है कि ऑफ कोर्स शक्ल सूरत के हिसाब से नहीं, जो भी तुम्हारा प्रिपरेशन लेवल है उसके हिसाब से मैं बात करता हूँ। पहला ए टाइप ऑफ स्टूडेंट्स हो गया जो अभी ट्वेल्थ करेंगे, 2022 में प्रिपरेशन सॉरी ट्वेल्थ कर रहे हैं और जिनका कोर्स अभी जीरो से केवल 20% ही तक हुआ है, मतलब उन्होंने इफेक्टिवली प्रिपरेशन नहीं किया है। तो ऐसे बच्चों को I will say कि यार तुम 22 के चक्कर में मत करो, 23 की ही प्रिपरेशन करो, वरना क्या होगा कि ये बहुत बहुत ही डेंजरस सिचुएशन है। पेपर आगे खिसकने से क्या हो गया कि जो एडवांस का एग्जामिनेशन है वो लगभग 15 अगस्त तक चला गया।
प्लस कोरोना बिल्कुल ख़त्म हो गया है, तो next year you can expect कि जैसे पहले मेंस का फर्स्ट एग्जामिनेशन जनवरी में होता था, तो हो सकता है कि ये इस साल का भी एग्जामिनेशन जनवरी में हो, तो अगस्त और जनवरी के बीच में इतना कम टाइम बचेगा कि अगर किसी बच्चे ने ढंग से प्रिपरेशन नहीं किया है पहले तो वो कोर्स ख़त्म ही नहीं कर पाएगा। तो अभी अगर किसी बच्चे का जीरो से ट्वेंटी परसेंट के आसपास तक प्रिपरेशन है या फिर प्रिपरेशन ही नहीं है, जिसने इलेवन ट्वेल्थ में जेई के हिसाब से कॉम्पिटिटिव प्रिपरेशन नहीं किया है, वो अगर बाईस के चक्कर में पड़ेगा तो गड़बड़ होगा, ना तो यहाँ पे कुछ होगा ना तेईस में कुछ होगा। ठीक है, तेईस में इफेक्टिव टाइम नहीं बचेगा और यहाँ इतने से टाइम में ढंग से प्रिपरेशन नहीं हो जाएगा। और अभी जो प्रिपरेशन होगा बेसिकली ये ऐसा है कि प्रिपरेशन होने का मतलब है पूरी बिल्डिंग बनाना, ठीक है। तो अगर कोई बच्चे बाईस के हिसाब से बनाएगा तो वो जो बिल्डिंग बनेगी वो कमज़ोर बिल्डिंग ही बनेगी। ऐसा नहीं हो सकता कि उसी के टॉप पे हम तेईस वाली बिल्डिंग रखते हैं, तो मतलब ये प्रिपरेशन तेईस में किसी काम के नहीं आएगी, क्योंकि दोनों की स्ट्रैटेजी अलग अलग है। तो अगर किसी बच्चे ने कोई एक्सपोजर नहीं है तो धड़ल्ले से वो तेईस की प्रिपरेशन करे। अब तेईस के लिए जो हमारे पास कोर्स है वो प्रवीण ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री है and Prakhar integrated fast lane करके ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री, ये ग्यारह अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है, तो you can go for it. ये तो पहली क्लास ऑफ बच्चा हो गया। इसमें बहुत सारे बच्चे वो भी जिन्होंने ऑलरेडी डिसाइड कर लिया होगा कि हम अर्ली ड्रॉप करेंगे और वो कर भी रहे होंगे। अच्छा, इसमें कुछ कुछ बच्चे मेरे से ये बोलते हैं कि उनके पेरेंट्स आके ये बोलते हैं कि अभी तो इतना टाइम मिल गया, तू बाईस ही कर ले। अब देखो, तुम्हें ये समझाना चाहिए कि मैक्सिमम टाइम पे जो ये बता रहा है ना कि तू बाईस की तैयारी कर ले, उसमें पेरेंट्स को कोई आइडिया नहीं होता कि प्रिपरेशन क्या होता है, कितना टफ कॉम्पिटिशन है। उन्हें तो सिंपली ये लगता है कि पढ़ते हैं, मार्क्स आते हैं, सिलेक्शन हो जाता है। ऐसा नहीं होता, बहुत सारा और भी चीज़ें होती हैं उसके अराउंड। तो because तुमने प्रिपरेशन कर रखा है या नहीं कर रखा है, तो you have a much better idea than your parents कि बाईस में हमारा क्या हो जाएगा। ये ठीक है, वो तो शायद ऐसा बोलेंगे, पेरेंट्स को ऐसा भी लगता है कि पता नहीं शायद तुक्के से हो जाएगा, किसी भी तरीके से हो जाएगा, तो क्यों एक साल वेस्ट किया। तो अगर तुम्हें समझ में आता है तो तुम्हें अपने पेरेंट्स को ये समझाना चाहिए और तुम्हें ये कॉल लेनी चाहिए कि मेरे को पता है कि प्रिपरेशन कैसे करनी है, जो भी रिजल्ट आएगा उसका उत्तरदायी मैं हूँ, तो मैं नहीं करना चाहता बाईस में, तो आप पुश मत करो मेरे को, तो यार तेईस के लिए करने दो, वो प्रिपरेशन डिस्टर्ब मत करो। तो ये तो पहली क्लास ऑफ स्टूडेंट हो गया। दूसरी क्लास ऑफ स्टूडेंट वो है जो ट्वेल्थ जिन्होंने इस साल दिया है या फिर प्रीवियस ईयर दिया है, मतलब जो ड्रॉपर हैं ऑलरेडी, और वो बाईस के लिए ही तैयारी करें, बट उनका जो सिलेबस है वो पचास परसेंट या उससे कम हुआ है, ठीक है। उसका मतलब क्या है कि उनकी प्रिपरेशन में खूब सारे लूप होल हैं, बहुत ज़्यादा कवर भी नहीं हुआ है। तो ऐसे बच्चों के लिए जो हमारे पास कोर्स है वो सी क्यूब है। अच्छा, इन कोर्स में क्या क्या होगा वो अभी मैं आगे पढ़ाऊँगा, अभी <laughs> पढ़ाऊँगा नहीं, सॉरी, आगे मैं डिस्कशन करूँगा। तो C cube is competition crash course और ये बारह तारीख से चालू हो रहा है। बेसिकली ये ग्यारह तारीख से चालू हो रहा है, बाकी जो जितने भी कोर्सेज हैं वो सब बारह से स्टार्ट हो रहे हैं। तो ये ऐसे बच्चों को सी क्यूब करना चाहिए, कॉम्पिटिशन क्रैश कोर्स, ठीक है। उसके बाद एक क्लास ऑफ बच्चा हो गया जिसको हमने सी कैटेगरी में बोला, जिनका सिलेबस कंप्लीट हो गया है, ठीक है, बट उन्होंने अभी तक प्रॉपर रिवीजन नहीं किया है। तो ऐसे बच्चों के लिए हमने एक चैम्प करके कोर्स लॉन्च किया था और इसके भी शायद तीन या चार वर्जन आ गए। तो नेक्स्ट वर्जन इसका भी बारह अप्रैल से हम स्टार्ट करें।
और चैम का मतलब क्या है? Competition high achievers main practice series, ये ठीक है। ये बेसिकली मेंस को पॉइंट ऑफ व्यू से पूरा रिवाइज करने के लिए, ताकि बच्चे का एक मेंस पहले सिक्योर सिक्योर हो जाए, मेंस में वो अच्छी फाइट दे पाए, उसके हिसाब से ये रिवीजन कोर्स है। और ये मतलब अगर कोई बच्चा ये बोला ना मैं तो एडवांस की तैयारी कर रहा हूँ, ठीक है, अगर तुम्हारा जस्ट अभी कोर्स खत्म हुआ है और रिवीजन नहीं है तो पहले तुम ये करो, ये पच्चीस दिन पचास दिन में ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद एडवांस का कोर्स भी है हमारे पास, उसके बाद एडवांस करना। बट ऐसा नहीं कर सकते हम कि गाड़ी को आगे लगा दें, घोड़े को पीछे लगा दें, घोड़ा आगे ही रहेगा, ये पक्की बात है। तो स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है प्रिपरेशन जो है हमारा, उसमें हम बीच के दो तीन स्टेप गायब नहीं कर सकते, अदरवाइज इफेक्टिव रिजल्ट नहीं आएगा। मतलब हो सकता है सिलेक्शन फिर भी हो जाए, बट हो सकता है रैंक कॉम्प्रोमाइज़ हो जाए। तो ऐसे बच्चों के लिए ये कोर्स है। फिर एक डी क्लास के बच्चे हैं जिन्होंने वापस ट्वेल्थीज भी हो सकते हैं और ड्रॉपर्स भी हो सकते हैं, दोनों ही टाइप के बच्चे जिनका सिलेबस कंप्लीट हो गया है और अच्छी तरह रिवीजन हो गया है। ये वो बच्चे जिन्होंने बहुत अच्छा अपनी जिनका प्रिपरेशन चला है और उनके मार्क्स भी 200 प्लस आ रहे हैं और ऑफकोर्स इनका मेंस तो फिर अभी काइंड ऑफ सिक्योर हो ही गया। Now these students will be aiming for very high rank, मतलब ये वो बच्चे होंगे जो हज़ार में घुसना चाहते हैं, 500 में घुसना चाहते हैं, इनको मेंस वेंस की कोई चिंता नहीं है। तो ऐसे बच्चों के लिए हमारा जो कोर्स है वो कैट्स है। कैट्स भी हम आ, शायद आ, दो लॉन्च कर चुके हैं और तीसरा ये कैट्स का अब हम लॉन्च करेंगे, या फिर शायद एक लॉन्च किया होगा अभी इस साल बारह चार बाईस से। अच्छा, कैट्स हमने लास्ट ईयर भी लॉन्च किया था बेसिकली, तो इसमें अभी जो हम वीडियो यूज़ कर रहे हैं वो लास्ट ईयर वाले ही यूज़ करेंगे। जब एक बार ये ख़त्म हो जाएगा, जब ये पचास दिन के बाद ख़त्म हो जाएगा, because अब एडवांस तक इतना ज़्यादा दिन है ना कि बच्चे का पिछले दो साल में हमने देखा कि बच्चों का प्रिपरेशन बीच में ही चरमरा जाता है, तो इसलिए हम कैट्स को भी इसमें जैसे बोलते हैं डबल बोनांजा देंगे। लास्ट ईयर के पहले सारे कराएंगे, सारे वीडियोस हम यूज़ करेंगे, वो ख़त्म होने के बाद इस साल के दोबारा फिर नए सेशंस रिकॉर्ड करके उनको देंगे। तो अभी जो इसमें लेक्चर्स आएंगे वो लास्ट ईयर वाले आएंगे, बट जब एक बार ये ख़त्म हो जाएगा तो उसके बाद नए लेक्चर भी आएंगे, ताकि बच्चा अगस्त तक इंगेज रहे किसी ना किसी फॉर्म में, उसकी प्रैक्टिस ना छूट जाए, ठीक है। फिर उसके बाद ई क्लास ऑफ स्टूडेंट्स आते हैं वापस, जिन्होंने इक्कीस में दिया है या बाईस में दिया है, इसमें ट्वेल्थ इक्कीस में किया होगा या इस साल करेंगे वो, तो मतलब इसमें ट्वेल्थीज़ भी आ गए, ये सारे कोर्स वो आ गए जो ट्वेल्थीज़ भी हैं और जो ड्रॉपर्स भी हैं, ठीक है। मतलब ड्रॉपर का तो मतलब ये है कि बाईस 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 में ही उनको देना है, उनके पास तेईस में जेई एडवांस देने का कोई ऑप्शन नहीं है। अब इसमें ऐसे भी बच्चे हो सकते हैं, एक बच्चे से मेरी बात हो रही थी, वो किसी मतलब लोकल से इंजीनियरिंग कॉलेज में फंस गया, वो वहाँ से छोड़ के आना चाहता है। जनवरी में वो उसने बोला कि मैं जनवरी से प्रिपरेशन स्टार्ट किया है, तो अब कोर्स हुई ना ढंग से। तो ऐसे बच्चों के लिए बहुत सुनहरा मौका है कि because course इतना आगे चला गया, और अगर तुम्हारा इंजीनियरिंग में एडमिशन हुआ है तो डेफिनेटली एक बेस तो होगा ही होगा, उसके ऊपर you can build, and if you want to fight, एक और चांस देना चाहते हो तो वो बच्चे दे सकते हैं, या फिर जिनका सेवेंटी एट्टी परसेंट syllabus complete हो गया है, टेन ट्वेंटी परसेंट उनका बचा हुआ है, वो वाले बच्चे हो गए। ये वो वाले बच्चे हो गए डेफिनेटली जिनका फोकस एडवांस पे ही है, मतलब इस कैटेगरी के बच्चे।
फिर ऐसे भी बच्चे हो सकते हैं जिन्होंने कुछ कॉम्प्रोमाइज़ किया, उन्होंने बोला कि ये मैं चैप्टर छोड़ता हूँ, ये मेरे से हो नहीं पाएगा क्योंकि टाइम इतना कम है। अब टाइम बढ़ गया है तो अब वो चैप्टर भी कर सकते हैं। और ऐसा भी हो सकता है कुछ बच्चे कि हमने पूरा कोर्स कर लिया है बट बहुत सारे लूप होल हैं, मेरे को बिल्कुल कॉन्फिडेंस नहीं है, तो ऐसे बच्चों के लिए हम प्रवीण फास्ट लेन यूज़ कर रहे हैं। मतलब फास्ट लेन के लेक्चर हमने लास्ट ईयर बनाए थे। जिन बच्चों को थोड़ा सा एक्सपोजर है, कम से कम जिन्होंने बोर्ड का ढंग से पढ़ रखा है, उनको हम कोर्स कैसे जल्दी ख़त्म करा सकते हैं। तो इसमें लगभग वन टेन लेक्चर के अंदर हम कोर्स करा सक कोर्स ख़त्म कराते हैं अप टू एडवांस लेवल। ये ठीक है, this is very important, up to advance level. ये जो हमारा सी क्यूब है ये मेंस लेवल के लिए पहला, ऑफकोर्स जिसका कोर्स अभी पचास परसेंट से कम होगा उसका तो अभी मेंस ही पिक्चर में नहीं होगा, तो पहले तो वो मेंस का करे, जब सी क्यूब कंप्लीट कर ले तब वो चैम्प के ऊपर जाएगा, तब वो इसके ऊपर जाएगा। तो स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है। यहाँ पे we are talking about the students जिसका कंप्लीट प्रिपरेशन उसने कम से कम एक बार आ, कर रखा होगा, मतलब अगर इंजीनियरिंग स्टूडेंट है या फिर उसने सेवेंटी एट्टी परसेंट कर रखा होगा एडवांस के लेवल तक, या फिर उसने सारा कोर्स कर रखा है बट कॉन्फिडेंस नहीं है, तो कोर्स हमारा जल्दी ख़त्म हो जाए, क्योंकि इस स्टेज पे आके हम अफोर्ड नहीं कर सकते कि नॉर्मली धीरे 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 जैसे इलेवेंथ का बच्चा पढ़ता है वैसे पढ़ें, वो उससे नहीं होगा। तो इसीलिए ये फास्ट लेन है। अब इन कोर्स के अंदर क्या है, किस बच्चे के लिए है, उसके बारे में हम डिस्कशन करते हैं। तो सबसे पहले तो जो प्रवीण 2023 है और जो प्रखर इंटीग्रेटेड फास्ट लेन 2023, मतलब ये नेक्स्ट ईयर की जेई के लिए, इसके बारे में हमने एक सेपरेट वीडियो बनाया था और कुछ दिन पहले हमने दो तीन दिन पहले अपने चैनल पे डाला था। उसका लिंक जो है, वीडियो लिंक, वो हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, तो तुम वो वीडियो देख सकते हो जो भी इसके लिए इंटरेस्टेड होगा बच्चा। ये तो हो गया हमारा तेईस के लिए, ये ठीक है। ये वाला जो बैच है इसका स्टार्टिंग डेट इलेवेंथ है, इलेवेंथ अप्रैल, और बाकी जितने भी बैच हैं सबका ट्वेल्थ अप्रैल है, ये ठीक है। ये बेसिकली बाईस वाले जेई बाईस की तैयारी के लिए जितने भी मैंने बैच बनाए बताए वो सब बारह तारीख से स्टार्ट हो रहा है, बारह अप्रैल से, और जो तेईस के लिए जेई ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के लिए जो बैचेस हैं वो इलेवेंथ अप्रैल से स्टार्ट हो रहे हैं। तो इसमें सबसे पहले आता है सी क्यूब। सी क्यूब में क्या होगा, स्टार्टिंग डेट वही बारह, अब स्टार्टिंग डेट सभी की बारह, ठीक है। इसमें you will have recorded scheduled lectures, मतलब शेड्यूल्ड लेक्चर आएगा कि आज तीन लेक्चर, फिर तीन लेक्चर, फिर तीन लेक्चर, इस तरीके से। Total there will be fifty lectures, one and half hour each, और इसमें पचास डी पी पी आएंगी। और जैसे ऑन एंड एवरेज पच्चीस चैप्टर में अगर हम कंप्लीट मतलब डिवाइड करें कोर्स को, तो हर चैप्टर से ऑन एंड एवरेज दो लेक्चर। अब किसी में ऐसा होगा जैसे मैथमेटिक्स की हम बात करें तो स्टैट्स हो गया, बहुत छोटा सा, तो एक लेक्चर में ख़त्म हो जाएगा, तो किसी में तीन लेक्चर भी लगेंगे। तो on and average you can see, और वन एंड हाफ आवर के लेक्चर्स होंगे। Number of days used will be of course पचास, ठीक है। तो जो स्टार्टिंग डेट मैंने बारह चार बोला है, इसमें बीच में बोर्ड के दो चार दिन निकाल के जो जो भी मेन पेपर होगा, तुम ये मान सकते हो एंड संडे निकाल के हम मोटा मोटा ये मान सकते हैं कि दो महीने में ख़त्म हो जाएगा। तो बारह चार है तो बारह छः तक ख़त्म हो जाएगा। तो हमारा प्रॉपरली एक पूरा सिलेबस अच्छी तरीके से ख़त्म होगा, तो हम फर्स्ट मेन में अच्छी तरह फाइट कर सकते हैं। उसके बाद अगर हम रिवीजन करेंगे चैम्प के थ्रू या किसी के थ्रू भी इफ़ you like, तो फिर सेकंड मेन में we can aim for very good rank. मतलब ये वो स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है। फिर अगर हमने वो सिक्योर कर लिया तो फिर उसके बाद हम कैट्स करके एडवांस में we can go for advance. मतलब ये उन बच्चों के लिए जिनको जिनके पैरों के नीचे अभी ज़मीन ही नहीं है, ठीक है। तो पहले तो वो मेंस में कोशिश करें कि एक बार मेंस में कुछ सिक्योर हो उन, उस तरह के बच्चों के लिए। इसमें टेक्स्ट एंड वीडियो सोल्यूशन है इन सारी डीपीपीज़ के, live Zoom doubt classes available हैं और हर पंद्रह दिन में टेस्ट होगा। मतलब सारा कुछ है, तुम तुम्हें बस करना है, एवरीथिंग is available. जो कोर्स की प्राइस फी, जो कोर्स का फीस है that is two thousand nine hundred ninety nine. ये हमारा पहला हो गया सी क्यूब। फिर उसके बाद आता है चैम्प, ये ठीक है। सी क्यूब किसके लिए? मेरे को मेंस लेवल तक का एक बार कोर्स खत्म करना है, अगर मेरा जीरो कोर्स है, जो वही जो टाइप हमने क्या बोला था बी टाइप के स्टूडेंट, इनके लिए जिनका सिलेबस अभी पचास परसेंट से कम हुआ है, ये ठीक है, और पहली बार पढ़ रहे हैं टाइप्स कंपटीशन के लिए, वो वाले बच्चे। चैम्प किसके लिए? जिसका कोर्स ख़त्म हो गया है या ख़त्म होने वाला है, ठीक ठाक तरीके से हुआ है बट रिवीजन नहीं हुआ है, तो वो पहले क्या चाहता है बच्चा कि मेरे मेंस के हिसाब से पूरा एक बार रिवीजन हो जाए ताकि एक बार सॉलिड मार्क्स में इन इंक्रीमेंट हो जाए, क्योंकि अगर रिवीजन नहीं होगा तो मार्क्स में मार्क्स बहुत लचर पचर आते रहते हैं। अगर मेरे को सारा वीडियो समझ में भी आ रहा होगा या जो भी तुम जहाँ क्लास कर रहे हो वो अगर समझ में भी आ रहा होगा तो भी कुछ बच्चों के साथ ऐसा होगा उनका one twenty, one thirty, one ten ऐसे ही मार्क्स आ रहा होगा। तो उसका एक रीज़न ये भी हो सकता है कि तुमने ढंग से अभी प्रिपरेशन नहीं किया होगा, रिवीजन नहीं किया हो, तो उसी को एक सॉलिड वे में करने के लिए हमारा ये चैम्प कोर्स है। इसमें इस स्टार्टिंग डेट वही बारह है, रिकॉर्डेड शेड्यूल्ड लेक्चर आएंगे, इसमें भी पचास लेक्चर है। अब चैम्प में देखो हम पढ़ाते कैसे हैं कि पहले दिन एक घंटे का एक थ्योरी रिवीजन, मतलब वही पच्चीस चैप्टर में डिवाइड कर लिया, पहले दिन एक घंटे का एक थ्योरी रिवीजन क्लास आएगी, ताकि कुछ बच्चों को ये डाउट होता है पता नहीं क्या थ्योरी छोड़ूं क्या पढ़ूं, इसी में डिसाइड नहीं कर पाते, तो उसके लिए हमने एक ब्रशअप क्लास दे दिया पहले दिन, और दूसरे दिन एक हमने प्रैक्टिस क्लास दे दिया। तो ये दो वीडियो लेक्चर हो गए। उसके बाद तुम्हें पचास डीपीपी मिलेंगे हर चैप्टर में, तो तुम्हें इधर उधर कोई क्वेश्चन ढूंढने की जरूरत नहीं कि किस क्वेश्चन करूं, कौन से पी वाई क्यू करूं, ये करूं वो करूं, कुछ टेंशन लेने की जरूरत नहीं, क्योंकि बच्चे आधा टाइम इसी में वेस्ट कर देते हैं, कौन सी बुक करूं कौन सा वो करूं, सारी टेंशन हमने ले रखी है, ठीक है। तो इसमें जैसे पहले दिन थ्योरी क्लास, अगले दिन हमारा क्या आ जाएगा प्रैक्टिस क्लास, और 50 डीपीपी हर चैप्टर की, आ, मतलब दो दो डीपीपी मान सकते हैं ऑन एंड एवरेज, और उसके text and video solutions are available, वही जूम क्लास अवेलेबल है। एमएफएसटी मतलब mains full syllabus test every week conduct होगा। भले ही तुम्हारे यहाँ पे सिलेबस धीरे धीरे रिवाइज हो रहा हो, बट अगर तुमने एक बार सिलेबस कर लिया तो पूरा फुल सिलेबस टेस्ट देने की आ, कोशिश करो इसमें ना, ये वाले टेस्ट तुम्हारे पास अवेलेबल रहेंगे।
हाँ अच्छा, इसमें जो कॉस्ट है वो 2360 है। बस इसमें हमने एक और फैसिलिटी दे रखी है कि अगर कोई बच्चा 98 परसेंटाइल या उससे ज़्यादा ले आए किसी भी मेंस में, फर्स्ट मेन में या सेकंड मेन में, तो हम उसके 2000 रुपीज़ रिफंड कर देंगे, ठीक है। तो 2000 प्लस इसमें बाकी 360 कहाँ गए, 18% जीएसटी होता है, वो हमने सरकार को जमा करा दिया। तो फीस तो 2000 है, वो 2000 फीस हम वापस कर देंगे। इसमें 360 तो इसमें रिफंड जोड़ रखा है। कब तक वापस करेंगे ये तुम ऐसे मान सकते हो कि एडवांस का जो पेपर होगा हमारा उससे पहले वापस कर देंगे, क्योंकि बहुत सारे बच्चों का डेटा हमें करना पड़ेगा। तो ऐसा नहीं कि मेंस वन का जिस दिन रिजल्ट आए उसी दिन तुम पैसे मांगने लग जाओ, हम कर देंगे एडवांस के एग्जाम से पहले। तो ये इसके बारे में पर्टिकुलर्स थे। फिर आगे आता है हमारा CATS. CATS is competition advanced training sessions, मतलब ये उन बच्चों के लिए जो एडवांस में भी बहुत अच्छी रैंक लाना चाहते हैं, उन बच्चों के लिए है। स्टार्टिंग डेट वही 12 अप्रैल। रिकॉर्डेड शेड्यूल्ड वीडियो लेक्चर इसमें भी आएंगे। इसके अंदर हमने क्या किया, अब देखो जो यहाँ पे जो एडवांस में अच्छी रैंक एम कर रहा होगा, ऑफकोर्स वो थोड़ा ये थोड़ा बोलेगा पहले मेरे को रिवाइज करा दो, ये ठीक है, मेरे पहले मेरे को थ्योरी पढ़ा दो। अगर थ्योरी पढ़ा रहे हो तो तुम्हारे लिए है ही नहीं कोर्स, ठीक है, पहले जाके थ्योरी पढ़ो, तुम्हें तो थ्योरी सब कुछ आती है बट रैंक अच्छी मारना चाहते हो, उन बच्चों के लिए है ये कोर्स। तो इसमें जो 25 वीडियो आएंगे वो प्रैक्टिस सेशंस के आएंगे, मतलब हमने बहुत अच्छी अच्छी प्रॉब्लम डिफरेंट डिफरेंट टाइप की या कुछ कुछ कॉन्सेप्ट ऐसे होते हैं ना जो हम क्वेश्चन के थ्रू ही सिखा सकते हैं, वो क्वेश्चन हमने एक एक पिक करके इसमें लिया है। लास्ट ईयर का बहुत सक्सेसफुल हमारा ये कोर्स है और बहुत सारे बच्चों की रैंक 1000 के अंदर आया है। इसी कोर्स को करने के बाद ज़बरदस्त जंप मारा है रैंक में। उसके बाद आ, इसमें जैसे 25 वीडियो आएगा, इसमें बेसिकली क्या है कि 50 ही दिन लगे। पहले दिन वीडियो आया, ये ठीक है, और उसी दिन हमने क्या किया, एक डीपीपी दे दी। अब डीपीपी को हमने क्या बोला है, CAPS, competition advance practice session, ठीक है, उस वो दे दिया। अगले दिन उस डीपीपी का, क्योंकि वो डीपीपी भी हैवी होगी ना, हर बच्चे से सॉल्व नहीं होगी, मतलब 50-60% कोई बच्चा कर लेता है सॉल्व तो बल्ले बल्ले बहुत अच्छा मतलब प्रिपरेशन चल रहा है, इसका मतलब ये है। तो अगले दिन उसके वीडियो सोल्यूशन आएंगे। अब वीडियो सोल्यूशन भी एक, क्योंकि आराम से समझाएंगे तो हो सकता है 2 घंटे का सोल्यूशन आए, तो तुम्हारे लिए 2 घंटा नहीं लगेगा। एक, एक सब्जेक्ट की मैं बात कर रहा हूँ, तुम्हें तो मे बी तुमने 5 क्वेश्चन कर लिए, 10 के सोल्यूशन देखने हैं तो 2 में से हो सकता है 1 घंटा लगे, किसी ने और ज़्यादा क्वेश्चन कर लिए तो और ज़्यादा और कम टाइम लगेगा, इस तरह की बात है। इसके वीडियो सोल्यूशन अवेलेबल है। फिर इसमें भी रेगुलर टेस्ट होंगे, तो एक तो एम एफ एस टी चलते रहेंगे, मतलब ऐसा भी होना चाहिए कि हम एडवांस में फोकस रहेंगे और मेन से टच ही हट जाए और मेंस में रैंक खराब हो जाए, तो इसलिए जो फुल सिलेबस टेस्ट हैं मेंस के वो तो चलते ही रहेंगे, और लास्ट में जब एडवांस के आसपास आएंगे तो हम एडवांस का टेस्ट भी लेंगे, ठीक है, तो वो टेस्ट भी इसके अंदर इंक्लूडेड है। Live Zoom doubt class is again included.
वैसे तो जिस दिन सेकंड डे कैप्स होता है उस दिन हम जूम सेशन भी रखते हैं कि किसी बच्चे को अगर सोल्यूशन वीडियो देख के भी नहीं समझ में आया फिर भी कुछ पूछना है तो पूछ सकते हैं। वैसे यूजली बच्चे कर लेते हैं इसमें, क्योंकि इसमें वो फाइटर ही बच्चे होते हैं सारे ना। अच्छा, इसमें भी हमारा वही है कि अगर कोई बच्चा 98 परसेंटाइल ले आता है तो जो इसकी कोर्स फीस है 2100 वो हम रिफंड कर देंगे। आ, किसी भी मेंस में अगर ले आता है, भले ही मेंस वन हो भले ही मेंस टू हो, आ, किसी भी एक में ले आए तो काफ़ी है, ठीक है। 2100 के ऊपर 18% के हिसाब से आ, जो क्या बोलते हैं जीएसटी लगेगा उससे टोटल फीस ही हो गया, तो तुम्हें पे तो इतना करना पड़ेगा। और मेंस के बाद अगर तुम्हारा 98 या उससे ज़्यादा परसेंट आता है तो 2100 तुम्हारा रिफंड कर देंगे। रिफंड का डेट बस वापस मैं बोलता हूँ एडवांस के पेपर से, जेई एडवांस का जो पेपर होगा उससे पहले रिफंड कर देंगे, ठीक है। अच्छा, इसके बाद आता है फिर अब प्रवीण फास्ट लेन। ये बेसिकली उन बच्चों के लिए जिन्होंने किसी भी तरीके से प्रिपरेशन में कॉम्प्रोमाइज़ कर रखा था कि मैं ये चैप्टर छोड़ देता हूँ, ये इंपॉर्टेंट चैप्टर कर लेता हूँ, या फिर जिन्होंने पूरा एक बार सिलेबस ख़त्म कर लिया है बट उनको आ, क्या बोलते हैं, मतलब बहुत सारे लूप होल्स बन गए हैं कि पांच चैप्टर बिल्कुल उड़े हुए हैं, पांच चैप्टर में प्रैक्टिस कम है, छः चैप्टर मेरे बहुत सॉलिड, इस तरह की चीज़ें। मतलब बहुत ज़्यादा उनको टाइम नहीं चाहिए, एक दो महीने में हो सकता है कि वो बिल्कुल आ, अच्छा प्रिपरेशन करके बहुत सॉलिड रैंक ले आएँ, बट वो जो एक दो महीना वो फिर उन्हें प्रोडक्टिवली यूज़ करना पड़ेगा उसको, ठीक है। तो इसकी भी रिक्वेस्ट हमारे पास बहुत सारे बच्चों की आ रही थी कि सर प्रवीण का हमें एक्सेस दे दो, जो हमारा प्रवीण बैच है, और फीस कम कर दो। जो हमारे प्रवीण बैच है उसकी फ़ीस लगभग थर्टी थाउजेंड है, तो फास्ट लेन की भी। तो हमने अब ये सोचा है कि ऐसे बच्चों के लिए जो हो सकता है किसी गलत इंस्टीट्यूट में पढ़ रहे हैं, अब उनको रियलाइज़ हो रहा हो कि यार मज़ा तो खूब आ रहा था पढ़ के बट क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहे। अब उनको बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हैं जो अब बता रहे हैं कि सर हम फलानी जगह पढ़ रहे थे और खूब मज़ा आ रहा था, खूब क्लास में हंसी खुशी टीचर जोक क्रैक कर रहे थे, बट अब मेरे पेपर क्रैक होने चालू हो गए, मेरे से क्वेश्चन नहीं होते सिंपल सिंपल भी। तो ऐसे बच्चों को हो सकता है उन्होंने कहीं फ़ीस दे रखी हो, तो बहुत बच्चों ने हमसे बोला कि सर कुछ फीस में रिलैक्सेशन दे दो। तो because अब से लेके एडवांस तक तीन चार महीना बचा है, तो ऐसे बच्चों के लिए जो थर्टी थाउजेंड का कोर्स है केवल ट्वेंटी ट्वेंटी टू वालों के लिए, ट्वेंटी थ्री वालों के लिए नहीं, केवल ट्वेंटी ट्वेंटी टू वालों के लिए हमने एक स्पेशल ऑफर निकाला है कि इलेवन थाउजेंड में हम तुम्हें वो सारा चीज़ दे देंगे जो हम अपने प्रवीण फास्ट लेन वाले बच्चों को देते हैं। मतलब उसमें डी पी पीज़ भी हैं, शीट हैं, डी पी पी हैं, टेक्स्ट जिसके वीडियो सोल्यूशन अवेलेबल हैं, डेली लाइव जो डाउट काउंटर है वहाँ पे, तो अगर तुम डाउट पूछना चाहो वहाँ पूछ सकते हो, ये ठीक है। अब इसके अंदर चैम्प जो कोर्स है मतलब बेसिकली हम करेंगे, हमें करना क्या चाहिए, पहले हमारा कोर्स खत्म होना चाहिए, फिर हमें चैम्प करना चाहिए ताकि मेंस का रिवीजन हो जाए, फिर हमें कैट्स करना चाहिए ताकि एडवांस का बहुत सॉलिड रिवीजन हो जाए। एडवांस मतलब, मतलब कैट्स मतलब हज़ार के अंदर रैंक, वो एम कर रहे हैं। तो वो सब हमने इसी में इंक्लूड कर दिया है कि आगे जाके चलो तुम पहले जो जो तुम्हारा यहाँ से चैप्टर तुम्हें पढ़ना है, हो सकता है किसी को दस चैप्टर पढ़ने हो, हो सकता है किसी को बीस चैप्टर पढ़ने हो। फास्ट लेन का मतलब ये है कि बच्चे को एक बार पढ़ा हुआ होना चाहिए कोर्स, मतलब ये बिल्कुल जीरो से वैसे नहीं पढ़ा रहे जैसे ग्यारहवीं वाले बच्चे को चार चार बार रिपीट करके एक ही बात बोली जाती है। कवर हमने सारा किया है, छोड़ा कुछ भी नहीं है, बट एक चीज़ हमने चार बार रिपीट नहीं की, टाइम कहीं तो बचाना था, तो नंबर ऑफ लेक्चर हमारे आधे हो गए। जो नॉर्मल प्रवीण है उसमें हमारे नंबर ऑफ लेक्चर लगभग दो सौ होते हैं, इसमें हमने सौ लेक्चर के अंदर पूरा कोर्स खत्म कर दिया है विदाउट एनी कॉम्प्रोमाइज़। तो अगर कोई बच्चा एडवांस में बहुत अच्छी रैंक भी एस्पायर कर रहा है तो वो भी यहाँ से ला सकता है। फीस इसकी हमने घटा के ग्यारह हज़ार कर दिया है ट्वेंटी ट्वेंटी टू के लिए, और चैम्प, कैट्स, सी थ्री ये सब इंक्लूड कर दिया है, ये ठीक है। सी थ्री बेसिकली ये मेंस लेवल का कोर्स है, ये हमने इंक्लूड क्यों किया है, कोई बच्चा हो सकता है कि यार मेरे को तो प्रोबेबिलिटी से फोबिया है और मैं प्रोबेबिलिटी तो पढ़ ही नहीं सकता, चाहे ब्रह्मा जी आके पढ़ाते हैं तो भी नहीं पढ़ सकता। तो ऐसे बच्चों के लिए हमने क्या किया है कि तुम भाई सी थ्री से बिल्कुल बेसिक बेसिक तो पढ़ जा, ताकि तेरा अगर ईजी क्वेश्चन आ जाए मेंस में या एडवांस में तो उसका तेरा काम हो जाए। तो इसलिए वो भी हमने इसी के अंदर इंक्लूड कर दिया। अब तुम देखो ढाई हज़ार, ढाई हज़ार और तीन हज़ार, तीन दो पाँच दो सात हज़ार तो हमने इसमें वैसे ही फ्री दे दिए। मतलब aim is not to earn the money, aim is कि अगर कोई सीरियस बच्चा है तो उसकी हेल्प करना, ये ठीक है। और इसके अंदर ऑफकोर्स जो टेस्ट वगैरह हैं वो सारे अवेलेबल होंगे। अब इसमें क्या है कि डिफरेंट डिफरेंट बच्चों को डिफरेंट डिफरेंट चैप्टर्स में दिक्कत होगी, तो इसमें हम क्लास शेड्यूल नहीं कर सकते। मतलब अगर मैं अभी से शेड्यूल करूंगा तो एडवांस तक तो वैसे हमारे पास एक सौ बीस दिन है, मैं पूरा शेड्यूल कर सकता हूँ, बट उसमें क्या होगा कि जब चैप्टर नंबर थ्री मेरे को करना ही नहीं है एक बच्चे को, तो वो ऐसा थोड़ा कि बैठ के चैप्टर नंबर फोर का वेट करेगा, तो उसका तो टाइम वेस्ट हो जाएगा। और बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हैं जिनको केवल प्रैक्टिस करनी है, वो बोलते हैं मेरे को लेक्चर चाहिए नहीं, मेरे को तो बस आप शीट दे दो और वो मैं खुद बैठ के कर लूँगा। इस तरह के बच्चे, तो अगर इसमें मान लिया बीस बच्चे हैं तो हो सकता है कि बीस के बीस बच्चों की रिक्वायरमेंट अलग-अलग हो, तो इसलिए शेड्यूल करने का कोई सेंस नहीं बनता। तो इसलिए इस बैच में हम क्या करेंगे, सारे रिकॉर्डेड लेक्चर एक साथ प्रोवाइड करेंगे। अब तुम्हें जो तुम्हें देखना है वो देख लो, ठीक है। हम अपना प्रवीण में जिस सीक्वेंस में पढ़ाते हैं वो सीक्वेंस दे देंगे। अब तुम्हें क्या करना है, पहला चैप्टर आया, उसकी अगर तुम्हारा वो चैप्टर बहुत सॉलिड है, तुम्हें लगता है कि ऑलरेडी बहुत सॉलिड है, तो तुम छोड़ दो उसको। फिर दूसरा चैप्टर आया, उसमें अगर तुम्हें लगता है प्रैक्टिस की कमी है तो आ, वैसे मेरे को थ्योरी आती है, तो तुम ऐसा कर सकते हो, उसका एक्सरसाइज वन उठाओ, उसका पार्ट टू उठाओ, एक्सरसाइज वन का पार्ट टू जिसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, वो ट्राई करो। अगर वो तुमसे सेवेंटी एट्टी परसेंट अपने आप हो गई, उसका मतलब है तुम्हारी थ्योरी बिल्कुल सॉलिड है और केवल प्रैक्टिस वो एक्सरसाइज टू कर लिया काफ़ी है।
मेंस के हिसाब से, और ऑफकोर्स टाइम है तो फिर एक्सरसाइज टू भी करो एडवांस के हिसाब से। फिर एक थर्ड चैप्टर आया जिसमें मेरे को लगता है कि यार मेरे को पढ़ रखा है ये मैंने चैप्टर, बस प्रैक्टिस की कमी है। अब मैंने उसके एक्सरसाइज वन का पार्ट टू दोबारा किया, बट वो मेरे से केवल तीस परसेंट हुआ। तो उसने डायग्नोस डायग्नोज मतलब अपने आप ही हो गया कि मेरे को लगता था कि मेरा ये चैप्टर सही नहीं है, बट है नहीं। अगर चैप्टर सही होता तो उसमें मेरा फिफ्टी सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा अपने आप सॉल्व होना चाहिए था मेरे से ही विद इन टाइम लिमिट। तो अब क्या करो, उसके तुम लेक्चर देख डालो, उसके सारे वीडियोज देख डालो रिलीजियसली बैठ के। तो ऐसे करने से क्या होगा कि जहाँ तुम्हें टाइम नहीं लगाना चाहिए वहाँ नहीं लगाने, वहाँ नहीं लगा, जहाँ तुम्हें केवल प्रैक्टिस में टाइम लगाना चाहिए वहाँ केवल प्रैक्टिस में लग रहा है। तो जो भी तुम्हारा वीक पार्ट है केवल उसी पे वर्क हो रहा है, ठीक है। मतलब ऐसा नहीं कि मान लो मेरा एक हाथ बहुत सॉलिड है और दूसरा वीक है और मैं दोनों से आ, क्या बोलते हैं जिम करे जा रहा हूँ, तो जो मेरा बहुत सॉलिड है उसको तो फालतू का उसमें एफर्ट डालें, जो मेरा वीक है पहले उसको तो सॉलिड करके सॉलिड के बराबर लेके आएँ, तभी तो आ, मेरा ऑप्टिमम रैंक आएगा, बेस्ट पॉसिबल रैंक आएगा। तो इस मेथड से जो मैंने अभी बताया, तुम्हारे जो जो वीक स्पॉट है वो अपने आप फिल होते चले जाएंगे, अपने आप हमारा बेस्ट पॉसिबल रैंक आएगा। इसलिए ये कोर्स है। अच्छा, जो भी ये बाईस वाले कोर्स हैं, भले ही वो चैम्प हो, सी थ्री हो, सी क्यूब हो, कैट्स हो या ये हो, इसका सबका एक्सेस तुम्हारे पास एडवांस का पेपर तक रहेगा। जिस दिन एडवांस का पेपर होगा उस दिन तक तुम्हारे पास सबका एक्सेस रहेगा, ठीक है। ओके, सो that's it. अब ये कोर्स कहाँ से खरीद सकते हैं, तो हमारी कंपटीशन डिजिटल के नाम से ऐप है। अगर मान लिया you are not competition student और ख़रीदना चाहते हैं तो उनकी बात करें, एंड्रॉयड ऐप है गूगल प्ले स्टोर पे कंपटीशन डिजिटल के नाम से, वहाँ जाके you can buy it. मतलब वहाँ जाके पहले तो तुम इंस्टॉल करोगे, वहाँ पे तुम्हें ये कोर्स के नाम मिल जाएंगे, ठीक है। एंड हमारी कंपटीशन डिजिटल डॉट कॉम के नाम से नाम से वेबसाइट भी है। यूट्यूब चैनल हमारा mohit tyagi के नाम से। अब कुछ बच्चे ऐसे हो सकते हैं, सर मैंने केवल दो चैप्टर वीक हैं और मेरे को कुछ नहीं चाहिए, तो कोई बात नहीं यार, यूट्यूब से पढ़ लो। हमारे यूट्यूब पे तीनों सब्जेक्ट में equally good content is available. जो हम पेड बैच में देते हैं उतन, उस उतना ही अच्छा हमारे पास यूट्यूब में भी कंटेंट है, और ये हम ताल ठोक के बोल रहे हैं। मटेरियल तुम अपना कर लेना, जो भी करना है, वीडियो और थ्योरी में कोई कमी नहीं आएगी। इसके बाद भी अगर तुम्हें कोई कंफ्यूजन है तो इंक्वायरी के लिए you can call any one of these number seven four one zero nine zero zero, ये तो सभी में कॉमन है। नाइन जीरो वन भी कर सकते हो, नाइन जीरो सेवन भी कर सकते हो, नाइन जीरो एट भी कर सकते हो, किसी पे भी कॉल कर सकते हो। तो I hope this was useful for you, all the very best. And जो भी भगवान ने तुम्हें ये जो एक्स्ट्रा लाइफ लाइन दी है, I hope everybody will be using will be using this life line for his और हर एडवांटेज और अपने पोटेंशियल के हिसाब से बेस्ट पॉसिबल रैंक लेके आएगा। मतलब make full use of the given opportunity. बाद में हम ये ना सोचे कि यार भगवान ने तो खूब साथ दिया था, मैं ही मक्कारी कर गया। इस बार ऐसा नहीं होना चाहिए। कम से कम हमें ये कसम तो खानी चाहिए कि बहुत सारे बच्चों के साथ ऑलरेडी ऐसा दो साल से, एक साल से, तीन साल से होता चला रहा होगा कि उसे अपने ऊपर बहुत ही गुस्सा आ रहा होगा, यार मैंने ये टाइम वेस्ट कर दिया, इस बार तुम कसम खा लो कि इस बार वेस्ट नहीं करना है, because this is final thing. All the very best.